हेलो बच्चों, welcome back to our channel easy way to study. बच्चों आज हम आपके लिए लेके आए हैं Class 6 की साइंस Subject की Worksheet No 9। बच्चों जैसे कि आप सभी जानते हैं, सबसे पहले यहाँ पे हमें अपना नाम लिखना होता है और नेक्स्ट फील्ड में हमें अपने क्लास टीचर का नेम लिखना होता है। चलिए देखते हैं अपनी Worksheet. आज की हमारी Worksheet का टाइटल है बच्चों कंपोनेंट्स ऑफ फूड। बच्चों इसमें हम पढ़ेंगे डेफिशिएंसी डिजीजेज, यानी हमारे अगर फूड में किसी न्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसी होती है तो उससे क्या बीमारियां हो सकती हैं। A person may be getting enough food to eat, but sometimes the food may not contain a particular nutrient. हो सकता है कि इंसान को खाने के लिए भरपूर खाना मिल रहा हो, परंतु उस खाने में कुछ न्यूट्रिएंट्स नहीं हो, ऐसा भी हो सकता है। If this continues over long period of time, the person may suffer from its deficiency. और अगर यह बहुत लंबे समय तक चलता रहेगा तो उस इंसान के अंदर उस न्यूट्रिएंट की कमी होने लग जाएगी। Deficiency of one or more nutrient can cause diseases और डिसऑर्डर्स In our body. अगर बच्चों हमारे शरीर में कोई न्यूट्रिएंट कम होता है तो उससे हमारे शरीर में कोई बीमारी हो सकती है, कुछ डिसऑर्डर्स हो सकते हैं। Disease that occur due to lack of nutrient over a long period are called deficiency diseases. वह बीमारियां जो हमारे शरीर में किसी न्यूट्रिएंट के कम होने से होती हैं उन्हें हम डेफिशिएंसी डिजीजेज बोलते हैं। If a person does not get enough proteins in his her food for a long time, he is likely to have stunted growth, swelling of face, discoloration of hair, skin diseases and diarrhoea. अगर बच्चों किसी इंसान को लंबे समय तक पूरी मात्रा में प्रोटीन नहीं मिलता है तो हो सकता है उसकी ग्रोथ रुक जाए, फेस पे स्वेलिंग आ जाए, बाल सफ़ेद होने लग जाएं, या फिर स्किन की और कोई डिजीज़ हो सकती है, या फिर इसके साथ ही उसे डायरिया यानी दस्त भी हो सकते हैं। If the diet is deficient in both carbohydrates and proteins for a long period of time, the growth may stop completely. और अगर बहुत लंबे समय तक कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन्स की मात्रा कम रहे हमारे खाने में तो हमारी ग्रोथ पूरी तरह से रुक सकती है। Such a person becomes very lean and thin and so weak that he she may not even be able to move. ऐसा इंसान बच्चों बहुत दुबला पतला हो जाता है और हो सकता है वह इतना वीक भी हो जाए कि वह हिल भी ना पाए। All deficiency disease can be prevented by taking a balanced diet. सभी डेफिशिएंसी डिजीज जो होती है बच्चों उनको टाला जा सकता है बैलेंस डाइट लेके। Deficiency of different minerals and vitamins may also result in certain diseases और डिसऑर्डर्स। बच्चों विटामिन्स एंड मिनरल्स की कमी से भी कुछ बीमारियां हो सकती हैं। चलिए देखते हैं इनके बारे में। फर्स्ट फील्ड में बताया गया बच्चों हमें विटामिन या मिनरल जिससे बीमारी होती है। सेकंड कॉलम में आपको बताया गया वह डिजीज जो उस विटामिन की कमी से होती है। और थर्ड कॉलम में बताया गया सिम्टम्स उस बीमारी के। अब यहाँ पे विटामिन ए की कमी से होता है बच्चों लॉस ऑफ विजन, यानी दिखने में दिक्कत आने लग जाती है। इसके क्या सिम्टम्स होते हैं? पुअर विजन यानी आंखों का कमजोर होना, loss of vision in darkness यानी अंधेरा होने पे दिखने कम लग जाना, sometimes complete loss of vision और कभी-कभी पूरी तरह से दिखना बंद हो जाना।
विटामिन बी वन की कमी से क्या होता है? इससे बच्चों होती है बेरी बेरी नामक बीमारी। इसमें क्या होता है? Weak muscles and very little energy to work. इसमें हमारी मांसपेशियां जो होती हैं बच्चों वह काफ़ी कमज़ोर हो जाती हैं और हमारे शरीर में काम करने की कुछ एनर्जी नहीं बचती। विटामिन सी की कमी से क्या होता है? विटामिन सी की कमी से स्कर्वी हो जाता है। स्कर्वी में क्या होता है बच्चों? ब्लीडिंग गम्स यानी आपके मसूड़ों में खून आने लग जाते हैं। Wounds take longer time to heal. और आपके शरीर पर अगर कोई जख्म होता है तो उसे भरने में भी लंबा समय लगता है। विटामिन डी की कमी से क्या होता है? इससे बच्चों रिकेट्स होते हैं। रिकेट्स एक ऐसी बीमारी होती है बच्चों जिसमें आपकी हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं और वह मुड़ने लग जाती हैं। Bones become soft and bent. Bones कमज़ोर हो जाती हैं और मुड़ जाती हैं। कैल्शियम की कमी से क्या होता है बच्चों? कैल्शियम की कमी से बोन एंड टूथ डिके। इससे बच्चों हमारे दांत और हमारी हड्डियां गलने लग जाती हैं। Weak bones, tooth decay. Iodine, iodine की कमी से क्या होता है बच्चों? आयोडीन की कमी से गोइटर होता है। गोइटर क्या होता है? जैसे यहाँ पे फोटो में दिखाया गया है, इसमें गला सूज जाता है। Gland in the neck appear swollen, mental disability in children. यही बताया गया बच्चों इसमें कि इसमें गला सूज जाता है और छोटे बच्चों में आयोडीन की कमी होने से उनके दिमाग पर भी असर पड़ता है। आयरन, आयरन की कमी से क्या होता है बच्चों? इससे एनीमिया होता है। एनीमिया मतलब शरीर में खून की कमी और इससे वीकनेस आने लग जाती है। यह भी इसका सिम्टम है। अब इसके बाद कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं बच्चों, चलिए देखते हैं इन क्वेश्चंस के आंसर। फर्स्ट क्वेश्चन है नेम द फॉलोइंग। यहाँ पे बच्चों हमें कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं और उसमें हमसे पूछा गया कि किस विटामिन या मिनरल की कमी से होता है। चलिए देखते हैं इनके आंसर। फर्स्ट है a vitamin required for maintaining good eyesight. बच्चों गुड आई साइट के लिए रिक्वायर्ड होता है विटामिन ए। नेक्स्ट है a mineral that is required for keeping our bones healthy. बच्चों यहाँ पे मिनरल पूछा गया, विटामिन नहीं। यहाँ पे बच्चों अगर विटामिन पूछा गया होता तो हम उसके अकॉर्डिंग आंसर देते, मिनरल पूछा गया तो हम आंसर देंगे इसका कैल्शियम। कैल्शियम से बच्चों हमारी बोन्स हेल्दी रहती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है vitamin that requires for healing the wounds. तो बच्चों इस पे आपका आंसर आएगा विटामिन सी। नेक्स्ट है बच्चों fill in the blanks. First dash is caused by the deficiency of vitamin D. तो बच्चों इसका answer rickets. Rickets is caused by deficiency of vitamin D. Next deficiency of vitamin B one causes a disease known as beri beri. बच्चों यहाँ पे विटामिन बी वन आपका डैश में आएगा। Deficiency of vitamin C causes a disease known as dash. बच्चों विटामिन सी की कमी से स्कर्वी होती है। Night blindness is caused due to deficiency of dash in our food. तो बच्चों नाइट ब्लाइंडनेस आपकी विटामिन ए की कमी से होती है। बच्चों ये हमारी Worksheet का लास्ट क्वेश्चन था। इसी के साथ हमारी Worksheet यहाँ पर कंप्लीट होती है। आई होप आप सभी को अच्छे से समझ में आई होगी।
बच्चों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो उसे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें, हम आपके क्वेश्चन को जल्द से जल्द आंसर करने की कोशिश करेंगे। और बच्चों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ही नई नई वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं, जिससे हमारी कोई भी नई वीडियो आते ही आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.